आज तक रेडियो सुनता है सारा जहान ग्यान ध्यान आपसे अगर कोई पूछे कि किन किन चीजों के आविशकार से दुनिया में एक नई करांती आई है तो आप बल्ब के बारे में बताएंगे आप वील के बारे में बताएंगे क्योंकि हमने किताबों में पढ़ा है कि वील एक करांतीकारी खोज थी लेकिन इनी चीजों में एक और नाम शुमार होता है जिस पर लोगों का कम ध्यान जाता है चलिए कुछ हिंट देते हैं ताकि आप उसका नाम गैस कर सके एक ऐसी चीज जिससे हम बचपन में दिवारों पर चित्र बनाया करते थे अब समझे किसकी बात हो रही है अच्छा चलिए एक और हिंट देते हैं वो चीज जिसे हम कटर से छिला करते थे और सहेज कर अपने स्कूल के बस्ते में रख लेते थे अब तो आपने पहचानी लिया होगा कि हम बात पैंसिल की कर रहे हैं वही पैंसिल जिसे बच्चे अपनी जान से ज्यादा प्रेम करते हैं और वही पैंसिल जिसकी कॉंसेप्ट पर बाद में पैं का निर्मान हुआ लेकिन ये पैंसिल बना कैसे? किसने सोचा कि लकडियों के बीच में ग्रिफाइट डाला जा सकता है? ये ग्रिफाइट कहां से आया? और पैंसिल को पैंसिल ही क्यों कहते हैं? है ना दिल्चस्प सवाल तो बने रहे हमारे साथ क्योंकि आज के ग्यान ध्यान में हम इनी प्रशनों के उत्तर को टटो लेंगे नमस्कार ग्यान ध्यान के एक और रोचक अंक के साथ हाजिर हूँ मैं प्रतीग वाग मारे दोस्तो देखिए हमारा बच्पन ना पैंसिल के बिना अधूरा है क्योंकि उसका इस्तेमाल हम किताब कौपियों के साथ साथ दिवारों पर चितरकारी करने के लिए भी किया करते थे जिसके चलते हमें बड़ी डाट भी पड़ी है तो जो हमारा जीवन का एक एहन हिस्सा है उसका इतिहास क्या है? पैंसिल अपने अस्तित्व में आया कैसे होगा? ये सब हम जानेंगे लेकिन उससे पहले ये जान लीजिए कि पैंसिल शब्द को एक लेटिन शब्द पैंसिलस से लिया गया था जिसका मतलब होता है पूँच और पूँच का इस्तेमाल पुराने जमाने में पैंटिंग ब्रश बनाने के लिए किया जाता था इसलिए पैंसिलस से पैंसिल नाम पड़ा अब हम कहानी पर आते हैं साल था 1564 इंग्लेंड के बैरोडेल में एक तूफान आया जिसकी वज़े से एक पेड़ गिर गया कुछ दिनों बाद एक चरवाहा उदर से गुजर रहा था तो उसने देखा कि पेड़ की जड़ों में कुछ काले पदार्थ लगे है उसे लगा कि ये कोईला है लेकिन जब काले पदार्थ को जलाया तो वो जल ही नहीं रहा था जिसके बाद लोगों ने उसका नाम ब्लैक लेड रख दिया जिसे हम आज ग्रिफाइट के नाम से जानते हैं उस वक्त इसका इस्तेमाल बकरियों पर निशान लगाने के लिए किया जाने लगा और इंग्लैंड के बाजार में ग्रिफाइट को बेचा जाने लगा सोलवी शताबदी के अंत में लोगों ने ग्रिफाइट से लिखना शुरू किया लेकिन ये इतना नाजुक था कि उससे लिखने में परेशानी आ रही थी जिसके बाद लोगों ने ग्रिफाइट पर धागा लपेट कर लिखना शुरू किया अब कहानी को थोड़ा विराम देते हैं और कुछ फैक्ट्स पर बात करते हैं पैंसिल की प्रसिद्ध कंपनियों में अपसरा, नटराज, डूम्स का नाम शामिल है पूरी दुनिया में पैंसिल का बिजनस मॉडल 173.9 बिलियन से भी ज्यादा है तो अपने भारत में इसका बिजनस मॉडल 26 करोड रुपय का है अब क्या है पैंसिल का मार्केट पर प्रभाव और बढ़ते डिजिटल युग में क्या पैंसिल के मार्केट पर इसका कोई असर देखने को मिलता है ये जाना हमने दिल्ली में पैंसिल के कारोबारी सौरब सिंग से देखे यसा है कि पेंसिल की जो ये मार्केट है वो कभी डाउन नहीं होने वाली है क्योंकि पेंसिल कोई आज की चीज तो है नहीं लगभग अठारवी सदी से ही पेंसिल चला आ रहा है और यहां तक आने में कई तरह के पेंसिल लिख ले जिसे बच्चे बड़े चाव से खर आता हूं और लगभग सारी पेंसिल है निकल जाती है और कई बार तो पेंसिल कम भी पर जाती है अगर आप यकीन करें कि कोरोना के वक्त भी हमें सप्लाई के लिए कॉल साते थे लेकिन कोई सुविदा थी नहीं तो सप्लाई हम कर नहीं पाते थे और बहुत से लोग ऐसा भी सोचते हैं कि पेंसिल का मार्केट बिल्कुल डाउन हो जाएगा लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है दोनों का अपना एक अलग-अलग बिजनेस है और पेंसिल की प्रसंगिकता जो है वो कभी कम नहीं होगी ये तो बात थी पेंसिल के मार्केट वेल्यू की अब वापस से अपनी कहानी पर आते हैं 1560 में एक इटैलियन कपल्स ने पेंसिल के लिए जुनिपर पेड का इस्तेमाल किया उन्होंने जुनिपर की लकडी के टुकडे के अंदर सुराक कर ग्रेफाइट को डाल से चिपका दिया 1660 में जर्मनी ने लकडी के टुकडों को लेकर पेंसिल बनाना शुरू किया था जहां दो लकडी के टुकडों को तराश कर उसके बीच में ग्रेफाइट रखते और फिर उससे चिपका दिते इसके बाद 1790 के दौरान इंग्लैंड और फ्रांस के बीच जंग हुई जिसके बाद इंग्लैंड ने ग्रेफाइट को फ्रांस के लिए बैन कर दिया इंग्लैंड द्वारा ग्रेफाइट बैन के बाद फ्रांस में ग्रेफाइट की किल्लत होने लगी और फिर फ्रेंच के मिनिस्टर रुख करते हैं सेना के एक कमांडर और साइन्टिस्ट निकोलस कॉंटे का और ग्रेफाइट के इस समस्या का हल निकालने को कहते हैं कुछ दिनों बाद Nicholas ने एक बॉक्स में चिकनी मिट्टी, ग्रिफाइट और पानी डाल कर एक मिश्रन बनाया और सूखने के लिए रख दिया जब ये सूख जाता तो इसे फिर भट्टी में जला देते इसी दोरान Nicholas ने दे देखा कि चिकनी मिट्टी की मात्रा कम ज्यादा करने से लिखने में फरक आ रहा है जिसके बाद H.H.P. नामों से पैंसिल बनना शुरू हो गया साल 1795 में इस अविशकार का पेटेंट Nicholas Conte को मिला और आज तक ये पेटेंट इनके नाम पर ही है बदलते प्रयोगों के बीच पैंसिल के पीछे रबर अंग्रेजी में कहें तो इरेजर को भी लगाना शुरू कर दिया गया और आगे चल कर पैंसिल की तरज पर ही पैं का निर्मान भी किया गया और आज ये दोनों हमारे जीवन का एक एहम हिस्सा है तो आज आपने पैंसिल के आविशकार के बारे में जाना और समझा हमें उम्मीद है ग्यानध्यान के इस एपिसोड की मदद से पैंसिल के इतिहास को आपने अच्छे से समझा होगा कोई और विशय हो जिस पर आप ग्यानध्यान चाहते हो तो हमें जरूर लिखिये हमारा पता है radio at आज तक.com इस ग्यानध्यान के लिए रिसर्च किया मेरे साथ ही सूरज कुमार ने इसके अलावा आप हमसे कुछ कहना चाहते हों कोई सलाह, सुझाव या शिकायत हो तो हमें लिख सकते है radio at आज तक.com पर ये हमारा इमेल पता है आप आज तक radio के facebook और twitter पेज पर भी अपना कीमती feedback हमें भेज सकते हैं इसके अलावा आप हमारा ये podcast, huboper, story tell, google podcast, apple podcast, spotify, geo sawan, pocket cast जैसे तमाम platforms पर भी सुन सकते हैं अब मुझे यानि प्रतीक वागमारे को दीजी इजाजत और सुनते रहिए आज तक radio, नमस्कार मेरे पासना काम बहुत है और आखें मेरी हमेशा occupied रहती है ओफिस में screen देखो, drive करते हुए सडक देखो, फिर घर आकर खाना बनाओ पर कान मेरे free रहते हैं इन कान से भी मैं बहुत काम करती हूँ, मास्क टिकाती हूँ, चश्मा लगाती हूँ और सुनती हूँ आज तक radio, क्योंकि podcast की बात ही अलग है आप भी सुनकर देखो आज तक radio, सुनता है सारा जहां